इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
SBL Cicuta Virosa Dilution एक प्रभावी उपाय है जिसका उपयोग मुख्य रूप से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के विकारों के उपचार के लिए किया जाता है। इसमें एंटीस्पैस्मोडिक गुण होते हैं जो सिकुटा को ऐंठन, मांसपेशियों की ऐंठन और मांसपेशियों के जोड़ों के अनैच्छिक झटके के इलाज के लिए एक उत्कृष्ट उपाय बनाते हैं। इसका उपयोग कैटेलेप्सी से जुड़ी स्थितियों और इससे जुड़े प्रमुख लक्षणों के इलाज के लिए किया जा सकता है। इसके प्रयोग से त्वचा संबंधी विकार जैसे एक्जिमा और त्वचा की खुजली भी प्रभावी ढंग से ठीक हो जाती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मुख्य रूप से मिर्गी और उससे जुड़ी बीमारियों के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। दो, ये हल्के शामक के रूप में कार्य करता है और इसका उपयोग बेचैनी और प्रलाप की स्थिति के इलाज के लिए किया जा सकता है। तीन, मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी की सूजन में उपयोगी और दर्दनाक सिरदर्द से राहत देता है। चार, गर्भाशय ग्रीवा की मांसपेशियों के संकुचन से राहत दिलाने में सहायक। पाँच, पेट में दर्द और मांसपेशियों की ऐंठन के इलाज के लिए उत्कृष्ट उपाय। छह, खराब दृष्टि के इलाज में अत्यधिक प्रभावी और पुतलियों के फैलाव को ठीक करता है। सात, गर्दन की मांसपेशियों के संकुचन से राहत मिलती है और आमवाती दर्द ठीक होता है। आठ, एक्जिमा के साथ गंभीर रूप से शुष्क त्वचा के इलाज के लिए बेहद फायदेमंद और शरीर में खुजली से राहत दिलाता है। नौ, विशेष रूप से बच्चों में त्वचा पर घाव, चकत्ते, लालिमा और फुंसियों का इलाज करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।